असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स आज हमने चेप्टर 7 का टॉपिक नूबर 2 स्टार्ट करना है 7.2 टॉपिक, डैंप्ड ओसिलेशन डैंप्ड ओसिलेशन स्टूडेंट, वाट इस डैंप्ड ओसिलेशन बेसिकली ओसिलेशन को अगर आप देखें तो ओसिलेशन बिल्कुल वही चीज़ है जो के वाइब्रेशन है यानि के हम वाइब्रेशन को ही ओसिलेशन कहते है जब कोई बोडी वाइब्रेट कर रही होती है तो I will say that the body is ओसिलेटिंग, ठीक है तो what is damned? damned क्या होता है? मैंने, damned जो होता है अगर कोई बोडी वाइब्रेट कर रही है तो वाइब्रेट करती करती वो आहिस्ता आहिस्ता से वापस अपनी रेस्ट की हालत में आ जाती है यानि कि बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन से उसकी वाइब्रेशन कम होती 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 खतम हो जाती है इसको हम कहते हैं damping ठीक है? for example, आपने घंटी बजाई ठीक है? गिरजा के अंदर वो जो घंटी लगी होती है मंदरों के अंदर लगी होती है वो घंटी की वाइब्रेशन होई होती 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 आहिस्ता से इसकी vibration खतम हो गई तो ये हो गई उसकी damping ठीक है आपने guitar पकड़ा आपने उसकी तार को छेड़ा ठीक है वो vibrate करना शुरू हुई आहिस्ता आहिस्ता से उसकी vibration होती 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 खतम हो गई तो इसको हम कहेंगे damping तो damped oscillation अगर हम इसकी definition करना चाहें तो मैं कहूँगा हम इसकी definition करते हैं the oscillation यानि के oscillation mean के vibration the oscillation in the presence of some resistive force is simply known as damped oscillations TK students the oscillation in the presence of some resistive force is simply known as damped oscillation student resistive force के चीज़ है यह मुझे पता चल गया है oscillation vibration को कहते हैं अब यह resistive force के चीज़ है अगर किसी चीज़ में मैंने एक spring है spring को आपने vibrate किया आपने एक्जेंपल पढ़ी थी ना spring की आपने उसको vibrate किया vibrate होता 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 आहिस्ता आहिस्ता से वो रुक गया student यह बात याद रखनी है को कोई body क्यूं रखती रुकती है तो कोई ना कोई उस पे resistive force यानि के कोई ना कोई force of friction अपलाए होती है तो वो रुक जाती है यानि के कोई चीज़ अगर चलती ही रहे तो इसका मतलब है उसमें friction नहीं है तो अगर चलती रहे और चलती चलती वो रुक जाए तो इसका मतलब है उसमेझ कोई ना कोई force of friction मुझूद है तो किसी body में force of friction कोई ना कोई resistive force के होने की वज़़ा से ही कोई body रुकती है ठीक है तो इसका मतलब है कि damped oscillation कब होगी वो वली vibration जो के चलती चलती रुक जाती है वो तब होगी जब किसी जिसम में कोई ना कोई opposite force मजूद होगी जो कि इसको रोक देगी ठीक है spring की मिसाल हमने pendulum पढ़ा था गड़ी का pendulum जो होता है वो चलता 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 जब तक कि उसको पीचे से force लग रही है cell के जरीए से वो चलता रहेगा जैसे ही force चलेगी resistance आई वो रुक जाएगा simple pendulum की बात करें वो भी उसको एक दफ़ा आप हिला दें जूला है आप उसको हिला दें छोड़ दें आहिसता जैसे जैसे force से release होती जाएगी वो रुक जाएगा तो इसको हम कहेंगे damped oscillation ठीक है students मैं उमीद करता हूँ कि आपको ये चीज समझ आगी होगी अच्छा अब हम इसके एक example करते हैं students example जो हैं वो कफी सारी है इस तरह मैंने आपके example ती guitar की आप कोई भी example fit कर सकते हैं आप अपने daily life की example सोच लें आप उसमें देखें कि इसमें damped oscillation produce हो रही है या नहीं हो रही ball है आपने उसको जमीन पर मारा आपने उसको छोड़ दिया वो इस उसलेट कर रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता से उसकी oscillation कम होती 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 रुक जाएगी ठीक है जिस चीज में oscillation होती होती रुक गई तो हम इसको कहेंगे damping तो this is damped oscillation ठीक है students अब आपकी book में एक example दी गई है example यह है शौक absorber की students what is शौक absorber शौक absorber क्या होता है कि जिस तरह से आप bike चलाते हैं students जो हैं जो boys हैं वो bike चलाते हैं तो आपको पता होगा कि हम bike के शौक होते हैं हम उनको मरमत भी कराते हैं हम उनको ठीक करवाते हैं क्यूं क्यूंकि जब हम गुजरते हैं किसी ऐसी जगह से जहां पर कोई जमीन नीचे हो यह होती है तो bike उसमें लगे तो हमें बहुत ज्यादा जो है ना शौक लगता है ठीक है उस शौक को अब्जोर्ब करने के लिए वो शौक लगे होते हैं ठीक है उनको हम कहते हैं शौक अब्जोर्बर उन में क्या होता है वो इस तरह से बने होते हैं सबसे उपर वाला हिस्सा कार के साथ ये बाइक के साथ fit ہوتا ہے उसके नीचे piston लगा होता है ठीक है उसके नीचे liquid होता है liquid जो है आपके शोक का absorb करता है और उसके नीचे वाला हिस्सा attach होता है आपके car के साथ या आपकी bike के साथ ठीक है यानिक उसका उपर वाला face upper face और उसका lower face होता है ठीक है अब इसमें क्यों होता है students जैसे ही luxury car में आप बैठते हैं जैसा कि आप पराड़ो में बैठे ठीक है आप फॉर्चिनर में बैठे आप उसमें बैठे कोई ना कोई आपके जमीन जो है खराब आएगी तो शौक absorber का काम कि है वो आपकी vibration को absorb कर लेता है और vibration होती होती है इस जैसा से खतम हो जाती है तो students ये आज का topic था जिसमें मैंने आपको damped oscillation के बारे में बताया मैंने आपको अलग से बताया के what is damping और उसके मैंने अब कोई भी example fit कर सकते है ठीक है ये वाली example अब आपने करना कि आपकी book में damped oscillation की definition लिखी हुई है आपने वो definition करनी है उसके बाद आपने shock absorber की example है second number paragraph में ठीक है वहाँ से आपने ये आपके six or seven page पे ये topic मुझूद है आपने वो shock absorber की example fit करनी है ठीक है उसके बाद आपके ये बना देने उपर जो है उसका upper face होता है नीचे उसका piston होता है liquid होता है उसके बाद lower face होता है ठीक है ये करने के बाद आपने एक प्यारा सब topic त्यार करने है students देखें topic हर कोई बना लेता है उसको खुबसूरत बनाना well presented way में कि आपने इसको किस तरह से किसी को समझाना है ये चीज़ माइने रखती है देखें marker हमारे पास होता है pen होता है आप pen से सारा लिख देंगे वो मजा नहीं आएगा marker से definition की heading दे उसके नीचे आप definition लिख दें ठीक है example का लफ़ मारकर से लिखें piston मारकर से बनाए ठीक है उसके बाद आप उसकी example दें जो important बाद उसको मारकर से कॉमा लगा दें ठीक है inverted कॉमा लगा दें तो ये चीज़ आपके जो topic होता है उसको बहुत ज़्यादा प्यारा बना देती है और इसी चीज़ की paper में number मिल जाते है देखें आप खुद को जितना खुबसूरत consider करते हैं उतना ही खुबसूरत आपका काम होना चाहिए ठीक है तो हम अमीद करता हूँ आपको lecture समझ आ आ गया हो गया इंशालला नेक्स लेक्चर में हम topic number 10.3 पढ़ेंगे ठीक है वेब्स के बारे में तो आज के लिए इतना ही थिंक्यू सो मच